Hello friends, welcome back to my channel tasty food with sangeeta. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक बहुत ही मज़ेदार सी recipe जिसे बनाना बहुत ही आसान है और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है। तो सबसे पहले गैस पर रखें एक पैन, इसमें आप एक से दो चम्मच तेल डालें। जब तेल गर्म हो जाए तो इसमें आधा चम्मच जीरा डाल दें और जीरा को आप अच्छे से भून लीजिए। जब जीरा भुन जाए तो इसमें आप डालें बारीक कटा हुआ प्याज। तो यहाँ पर मैंने थ्री टेबल स्पून बारीक कटा हुआ प्याज डाल दिया है। एक हरी मिर्च को मैंने इसमें बारीक कट करके डाल दिया है। इन्हें आपको मीडियम फ्लेम पर भून लेना है। तो ये देखिए हमारा जो प्याज है उसे हमने भून लिया है, बहुत ज़्यादा डार्क ब्राउन इसे नहीं करना है। अब आप इसमें डालेंगे मसाले, तो इसमें जाएगा आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर, इसमें आप डाल दें आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच जा रहा है दरदरा पिसा हुआ सौंफ पाउडर, आधा चम्मच नमक और सभी मसालों को आप बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे और प्याज के साथ में थोड़ा सा मसालों को भी आप भून लेंगे। इसमें मसाले स्वाद अनुसार थोड़े कम या ज़्यादा किए जा सकते हैं। तो ये देखिए मसालों को थोड़ा भून लिया है। अब यहाँ मैं इसमें डाल रही हूँ आलू। तीन मीडियम साइज़ के आलू को उबाल कर छील कर मैश करके लिया है, ये इसमें डाल दिए हैं। अब आप इसे बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे और आलूओं को बहुत अच्छे से ऐसे मैश करते जाएंगे। इसमें आलू के बहुत ज़्यादा मोटे-मोटे पीसेस नहीं रहने चाहिए। तो यहाँ पर इन्हें अच्छे से मैश करने के बाद ये जो मसाला है ना, इसे आपको दो तीन मिनट बहुत अच्छे से भूनना है ताकि इसे आलू में जो मॉइस्चर है ना वो थोड़ा कम हो जाए। अब इसमें थोड़ा सा हरा धनिया डाल दिया है, एक चौथाई चम्मच डाला है गरम मसाला और आधा चम्मच डाल दिया है इसमें आमचूर पाउडर। अगर आप आमचूर पाउडर नहीं डालना चाहते तो इसमें नींबू का रस डाल सकते हैं। गैस का फ्लेम अब आप ऑफ कर दें और सभी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स करें। और अब आप क्या करें, ये मसाला पूरी तरह तैयार है, आप इसे अलग बर्तन में निकाल कर पूरी तरीके से ठंडा कर लीजिए। अब यहाँ पर मैंने लिया है एक बाउल और इसमें मैं डाल रही हूँ गेहूं का आटा। तो मैंने इसमें दो चम्मच गेहूं का आटा डाल दिया है। और अब यहाँ पर आपको इसमें डालना है बेसन, तो दो चम्मच इसमें आप बेसन डाल दीजिए। अब आप इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालिए और इसका एक घोल बनाकर तैयार कीजिए। इसमें पानी एक साथ बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, वरना इसमें गुठलियाँ हो जाएंगी, तो पानी थोड़ा-थोड़ा करके ही डालें। आपको इसका एक पतला सा घोल बनाकर तैयार कर लेना है। तो ये देखिए मैंने इस तरीके का ये घोल बनाकर कर लिया है तैयार, इससे ज़्यादा पतला नहीं रखना है। तो अब इसमें कुछ मसाले डालेंगे। तो यहाँ जा रहा है एक चौथाई चम्मच नमक, एक चौथाई चम्मच डाल दिया है चिली फ्लेक्स और थोड़ा सा डाल दिया है बारीक कटा हुआ हरा धनिया। चिली फ्लेक्स ना हो तो लाल मिर्च पाउडर डाल सकते हैं। सभी चीज़ों को मिक्स कर लें और अब आप इसे अलग रख दें। अब यहाँ पर ये मैंने ली है ब्रेड। आपके घर में वाइट, ब्राउन, मल्टीग्रेन कोई सी भी ब्रेड हो वो आप ले सकते हैं। अब आपको क्या करना है, ये जो ब्रेड है इनके जो ये साइड्स हैं इन्हें निकाल देना है।
तो आपको इस तरीके से इसके साइड्स जो हैं वो निकाल देने हैं और इन्हें फेंकना नहीं है। इनका इस्तेमाल आप ब्रेड क्रम्स बनाने के लिए कर सकते हैं और फिर किसी भी recipe में इन्हें यूज़ कर सकते हैं। तो इन्हें मैं अलग रख देती हूँ और इसी तरह आपको ब्रेड तैयार कर लेने हैं। अब देखिए सभी ब्रेड के साइड्स मैंने हटा दिए हैं। अब आपको क्या करना है, आपको ये जो ब्रेड है ना इसके ऊपर हल्का सा पानी डालना है, मतलब कुछ बूंदे पानी की डालनी है और ब्रेड को ऐसे बेलना है। कुछ बूंदे आप पानी की डाल देंगे तो इजीली आप इसे बेल पाएंगे। अब इसे ऐसे बेलने के बाद आप इसके ऊपर लगाएंगे टमाटो सॉस। तो देखिए हमने सॉस स्प्रेड कर दिया है। अब यहाँ पर हमने जो आलू का मसाला तैयार किया था वो हमें इस ब्रेड के ऊपर लगाना है। तो पूरे ब्रेड के ऊपर एक पतली सी लेयर हम इसकी लगा देंगे। ये देखिए एक पतली सी लेयर आ चुकी है। अब आप क्या करेंगे, ये जो ब्रेड है ना इसे आप रोल करेंगे। तो देखिए इस तरीके से आपको इसे रोल करना है, इजीली हो जाएगा, कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं होने वाली है। तो बस ऐसे रोल करते जाएं और हाथों से थोड़ा-थोड़ा इसे दबाते जाएं। तो ये देखिए रोल हो चुका है बनकर तैयार। इसी तरह ब्रेड के सारे रोल बनाकर आपको तैयार कर लेने हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने इन्हें बनाकर कर लिया है तैयार। अब आप क्या करेंगे, आपको यहाँ पर जो आपने घोल बना के लिया है ना आटा और बेसन वाला, वो लेना है और इसे इसमें डिप करना है। आपको लग रहा होगा साइड से आलू का मसाला निकल जाएगा, बिल्कुल नहीं निकलेगा। इस तरीके से पहले दोनों साइड को डिप करें और फिर इस तरीके से इसके ऊपर ये घोल डाल दें। तो बस इस तरह इसके ऊपर इस घोल की एक पतली सी लेयर आ जाएगी और अब आपको इसे फ्राई करना है। तो इसे फ्राई करने के लिए तेल जो है अच्छा गर्म चाहिए, गैस का फ्लेम आपको मीडियम रखना है। इसे तेल में डालने के तुरंत बाद आपको इसके ऊपर इस तरह गरम-गरम तेल डालना है। इस तरह जब आप गरम-गरम तेल डालेंगे ना तो ये इसके ऊपर लेयर एकदम से सेट हो जाएगी। बस अब आप इसे पलट दें और पलट कर अच्छी तरह फ्राई करें। अब ये मैंने दूसरा पीस डाल दिया है। देखिए इसके ऊपर भी मैं इस तरह गरम-गरम तेल डाल रही हूँ। इससे ये लेयर एकदम से सेट हो जाती है और अब आप इसे अलट-पलट कर बहुत अच्छे से फ्राई कर लीजिए। गैस का फ्लेम मीडियम रखना है। मीडियम फ्लेम पर एकदम बहुत ही बढ़िया क्रिस्पी कुरकुरा बनेगा बाहर से और अंदर से ये थोड़ा सॉफ्ट रहेगा तो खाने में बहुत ही मज़ेदार लगेगा। तो देखिए मैंने बहुत अच्छे से अलट-पलट कर ये जो रोल हैं इन्हें फ्राई कर लिया है। कलर आप देख सकते हैं बहुत अच्छा आ चुका है और ये फ्राई हो चुके हैं। तो बस इन्हें निकाल लेते हैं और सभी पीसेस आप इसी तरीके से फ्राई करके तैयार करेंगे। अगर आपके घर कोई गेस्ट आ रहे हैं और आपको उनके लिए कुछ खास बनाना है तो ये recipe ज़रूर try कीजिए। इसे खाकर आपके गेस्ट आपकी बेहद तारीफ़ करेंगे। आपको ये recipe कैसी लगी, आप किस शहर से मेरी ये वीडियो देख रहे हैं, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं ताकि मैं आपको thanks बोल सकूं। Recipe पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस और ऑल पर क्लिक करना ना भूलें।